सूरज कश्यप आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel easy gk trick with sk classes में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इम्पॉर्टेंट parliamentary committee के बारे में। तो चलिए बिना देर करे वीडियो को शुरू करते हैं। तरह की इम्पोर्टेंट समितियां होती हैं, एक स्थायी समिति और एक तदर्थ यानी अस्थायी समिति। तो स्थायी समिति में यूँ तो बहुत सारी समितियाँ होती हैं, लेकिन ये तीन तीन समितियाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो अक्सर एग्ज़ाम में पूछी जाती है। कौन कौन सी? वो lok lekha samiti जिसको public account committee कहते हैं, दूसरा है praklan samiti यानी estimate committee, और तीसरी है lok udham samiti यानी public enterprises committee. ये तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्ज़ाम से पूछी जाती है। और चौथी एक हमने और ले ली है इसमें नियम समिति के बारे में। और अगर तदर्थ समिति की बात की जाए तो समय समय पर पार्लियामेंट अपनी ज़रूरत के हिसाब से ये अस्थायी समितियों का निर्माण करती रहती है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इस समय, केवल यही तीनों इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अब एक एक करके तीनों समितियों के बारे में बात करते हैं। करते हैं lok lekha samiti यानी पब्लिक अकाउंट समिति। इसमें टोटल 22 सदस्य होते हैं, जिसमें से 15 जो है लोकसभा से लिए जाते हैं और 7 लिए जाते हैं राज्यसभा से। लोकसभा से ज़्यादा क्यों लिए जाते हैं? क्योंकि देखिए लोकसभा में सदस्य भी ज़्यादा होते हैं, दो सौ बावन लगभग होते हैं, वहीं राज्यसभा में होते हैं ढाई सौ यानी आधे होते हैं इसके, इसलिए जस्ट डबल इसके लिए जाते हैं। और जो इसका कार्यकाल होता है यानी अध्यक्ष का जो कार्यकाल होता है वो एक साल का होता है। और इसका जो अब अध्यक्ष होता है उसको सभापति कहा जाता है और जिसकी नियुक्ति करता है लोकसभा स्पीकर। ये भारत की सबसे पुरानी समिति मानी जाती है। भारतीय संसद के भी बनने से पहले 1921 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में lok lekha samiti होती थी। यह भारत की सबसे पुरानी वित्तीय समिति है। 1967 से पहले जो इसका अध्यक्ष होता था वो सत्तारूढ़ पार्टी का होता था, लेकिन 1967 के बाद ये डिसाइड किया गया है जो इसका सभापति होगा वो हमेशा अपोजिशन पार्टी का ही होगा। तो इस समिति के कार्य की, तो उसका कार्य होता है कैग की रिपोर्ट की जांच करना, यानी कैग का फुल फॉर्म होता है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, इसकी रिपोर्ट की जांच करता है। और कैग को lok lekha samiti नियंत्रित करती है। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है कि कैग को कौन सी समिति नियंत्रित करती है, तो वो है lok lekha samiti. सरकार के आय व्यय का लेखा जोखा तैयार करना, इस समिति की जांच करना कि जितना पैसा किसी योजना में आवंटित हुआ था उतना पैसा खर्च हुआ है या नहीं हुआ है, इसका मेन कार्य ये होता है।
भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक जैसे सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों को छोड़कर जहाँ भी सार्वजनिक धन व्यय होता है वहाँ वहाँ पर यह समितियाँ जांच करती है। अब बात करते हैं praklan samiti यानी estimate committee की। तो इसमें कुल सदस्य होते हैं तीस, इसका कार्यकाल होता है एक वर्ष का, और जो इसके अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा स्पीकर करता है, लेकिन सत्तारूढ़ दल का जो होता है उसमें से ही लोकसभा स्पीकर हमेशा करेगा, जो भी पार्टी सत्ता में होगी उसमें से ही चूज़ किया जाता है। और ये जो तीस के तीस सदस्य होते हैं वो सारे ही लोकसभा से लिए जाते हैं। यही एकमात्र ऐसी समिति है जिसमें सारे के सारे सदस्य लोकसभा से चुनकर आते हैं। क्यों आते हैं चुनकर, इसका कार्य देख लेते हैं, उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि क्यों सारे लोकसभा के ही होते हैं। अब बात करते हैं इसके कार्य की। तो इसका कार्य होता है सरकार द्वारा प्राप्त किए गए धन के व्यय के अनुमान की जांच पड़ताल करना। मतलब कितना पैसा सरकार के पास आ गया है और ये पैसा किस किस जगह पर खर्च किया जाएगा और कैसे कैसे कितना कितना अमाउंट खर्च किया जाएगा। एस्टिमेट से नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि इसका काम ही होता है एस्टिमेट बनाना। या स्थायी मितव्ययिता समिति के रूप में कार्य करती है और इसकी आलोचना या सुझाव सरकारी सरकारी फिजूल खर्ची पर रोक लगाने का काम करते हैं। मितव्ययिता मतलब जो फिजूल खर्ची ना हो पाए, कि फर्जी जो खर्च हो जाते हैं उसको कंट्रोल करने के लिए ये समिति बनाई जाती है ताकि सही अमाउंट सही जगह पे ही खर्च हो। यह समिति सरकार के वित्तीय कार्यों में सहायता के लिए बनाई गई है। ये प्रश्न एग्ज़ाम में एक बार पूछा हुआ है कि कौन सी ऐसी समिति है जो सरकार के वित्तीय कार्यों की सहायता के लिए बनाई गई थी, तो वो है आपकी praklan samiti यानी estimate committee. अब बात करते हैं lok udham samiti या इसको हम सरकारी उपक्रमों संबंधी समिति भी कहते हैं। नाम से ही पता चल गया होगा आपका, सरकार के जितने भी सरकारी उपक्रम होते हैं उसके लिए ये कमेटी बनाई गई है। इसमें भी कुल बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा, सात राज्यसभा के और कार्यकाल होता है एक वर्ष का। अगर इसके कार्य की बात करें तो लोकसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियम की चतुर्थ अनुसूची में उल्लिखित सरकारी उपक्रमों के प्रतिवेदकों और लेखाओं की जांच करना इसका मेन काम होता है। इन तीनों समिति के अलावा एक और समिति एग्जाम में अक्सर पूछी जाती है, वो है नियम समिति। तो दोनों ही सदनों में अलग-अलग नियम समितियां होती हैं। लोकसभा की नियम समिति की बात की जाए तो उसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, वहीं राज्यसभा में सोलह सदस्य होते हैं। चौदह मेंबर्स होते हैं, उसके अलावा स्पीकर को मिला के टोटल पंद्रह सदस्य इसमें होते हैं। वहीं राज्यसभा में चौदह अलग सदस्य होते हैं, बाकी एक सभापति और उपसभापति को मिला के सोलह सदस्य इसमें होते हैं। इनका काम होता है नियम बनाना, अपने अपने सदन में नियम बनाना।
अब बात कर लेते हैं तदर्थ समितियाँ की। तो ये एक अस्थायी समिति होती है और संसद समय समय पर गठित करती रहती है, जैसे उसको नीड होती है, जिस तरह की ज़रूरत पड़ती है उस उस हिसाब से समितियों का निर्माण करती रहती है वो। इसमें हम केवल एक समिति की बात करेंगे, वो है संयुक्त संसदीय समिति, जिसको ज्वाइंट पार्लियामेंट कमेटी कहते हैं। इसमें दोनों सदनों के सदस्य होते हैं। इसका कार्य क्या होता है? संसदीय निगरानी अधिक प्रभावी और कुशलतापूर्वक हो, इसके लिए संसद को एक ऐसी एजेंसी की ज़रूरत होती है जिस पर संपूर्ण सदन का विश्वास प्राप्त हो। कमेटी का निर्माण कई बार हो चुका है। तो ये तो थी कुछ important committee के बारे में। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो please like and subscribe my channel. Okay दोस्तों, बाय बाय, जय हिंद।